हेलो एर्पीवान साश्री काल सारे आनो थोड़ा बहुत-बहुत सागत है अज दी क्लास आज आपा करन जा रहे हैं पंजाब स्कूल एडुकेशन बोर्टी सत्वी क्लास दी गनित मैच्स दी किताब ते हो दा लास्ट चाप्टर चाप्टर 15 विजुलाइजिंग सॉलिड शे 15.1 देविट उन्हों अपा दो तरीके विच बना सकते हैं एक ओब्लीक स्केच दू जा आइसोमेट्रिक स्केच अब्लीक स्केच चेड़ा हुंदे हो इतना करके एक आपा ग्राफ पेपर वर्गी शीरते बनादे हैं जिदे विच एदना दे स्क्वेर बॉक्स हुंदे हैं तो लिए तुसी इक स्क्वेर बनाऊंगे पहला चार पाई चार दा चार डब्बे अधर चार डब्बे अधर ते विचकार तो इक होर स्क्वेर थले वालनू खिच दूँगे फिर उत तो बार लाइना जोईन कर दोंगे एदा करके चिक है एजड़ा है तोड़े को अब्ल नो कहा गया क्यूबॉइड बनाना है एक डाइमेंशन है गी एपछला लेंध हुंती है फिर ब्रेट तुन दी है थे दो जड़ी हो हाइट है गी लेंध किन्नी है चार एक दो डॉट्स नो जोईन करके दो तिन चार आगी जी चार ब्रेट लंबाई जड़ी है गी ओ किन्न है गी है तिन एधर ली बनाई है एक दो तिन हाइथ किन्नी है दो एक दो थे पहला आप एद्धा करके एक दब्बाबना आलांगे इसी द्धी है गी है हाइथ होगी ए लेंध होगी ठीक है ओ तो बाद पिछे नूँ एक्स्टेंड कर दांगे ओ होजेगी ब्रेट थे दी इंड दी आइसोमेटरिक स्केच देमिश उवे ही ही अथे किहा गया है लेंथ दिति एक्यूबड दी पंच सेंटीमेटर यानि एक दो तिन चार पांच हां जी पांच है गी है घर्ट है गी है चार एक दो तिन एह ते तिन दब्बे लाएं यानि यह गस्ड है तुसी चार पूरा करना है, height thin है, 1,2,3, ओ ठीक है, पहला एन्हों बना लो, फिर एद्दर ले पासे, 1,2,3, एद्धर भी thin लेती हुए, एक होर बदाना है, यानि अथ्धे तक आएगा, एद्धा करके, एन्हों एद्धा करके, जरूर बना लेो, बदा करके, ते एन्हों ठीक कर लेो, बुक्ते विच गल्थ दिता हुए, अगला के है, draw an isometric sketch, of a triangular pyramid, ओ इतना दा बन जेगा, pyramid बनाना तुसी, ठीक है, थलेक triangle है, उत्तों जोड़ देना है, बस फिर उत्तों ना, उन्हे अथे exercise इत्ती हुई है, 15.2, ओ ट्राय करके देखने हैं, भी एसी solve कार सकते हैं या ने, पहला question जित्ता गया है, use isometric dot paper to make an isometric sketch of the following figures, एना दा sketch बनाना है, एक dot dot वाली sheet दे होते, की में बनाना देखो, एथे डबा बनाया गया है, 2 by 2 दा, फिर थलेक इत्ता गया, एदा ही, मतब 2 by 2, 2 दा डब्बे है गया ने, आ देखो ना, 2 square ने, एदर भी 2 ने, उसे हिसाब न आइसोमेट्रिक, एदा जिड़ा sketch of बना सकते हो, देखो मैं इत्ता ने बना के दिखानी है, तुसी copy देविच जरूर चेक करें, उत्ते, सब तो पहला थले तो शुरू कर देया, थले डब्बे सी, 1, 2, 3, 4, 5, 6, एथो शुरू कर देया, 1, 2, 3, 4, 5, 6 डब्बे मनाते, जो उस्तो बाद उत्ते वालनू दो सी, तुसी देख लो दो डब्बे, यानि दो डॉट्स नू मैं जोईन करता है तना खरके, फिर उस्तो बाद अंदर वालनू जा रहे सी, दो एदर नू, एदरो भी दो, तुसी बुख दे भी चेक कर देरो, एथो दो उत्ते नू बन रहे स एदरो भी दो उत्ते नू, आपस दे विचे जुड़ रहे ने, एक पिछे नू जा रहे है, फिर उस्तो बाद फिर एदर ले पास दो जुड़ रहे ने, एक एदर नू जुड़ रहे है, एवाले जड़े हैगे ने, एहे दो डॉट्स थले आ रहे ने, क्योंकि दो जुड़ रहे है, एदर ले पास से दो जारे ने, फिर जुड़ रहे है, एदर ले पास से दो जारे ने, फिर जुड़ रहे है, एदर ले पास से भी जे तुसी देखोंगे, एक स्क्वेर जुड़ रहे है, जिक है, ते अंदर वाल नू, एहे, क्योंकि बाहर वाल नू भी extended head है थोड़ा जैदा part ए एक एथे जा रहे है चिक है ते ए हे पिछे नू जा रहे है सी x square एधना करके ए हे वाला जिड़ा point है थल्वे आ रहे है आपस बिच मिल रहे हैं ते ए वाला point एथे जाके भी मिल रहे है तुसी चाहो ते नू extend कार साकते हो एथे तक ठीक है एधना दा थोड़ा एक figure बांजेगा जिवें आपा ए वाला बना है उबे ही आपा ए वाला भी बना के देख सकते है किन्ने डब्बे ने किन्ने square ने चलो try खार के देखने है तोसी बुक दे विच नजर ज़रूर रखियो एनू एथे बना के देखने है सब तो पहला उन्ना ने की किता है थले नू तिन डब्बे एधर नू खिचते सी तिन square एक अगे नू है square फिर एधर ले पासे नू दो square ने बुक दे विच देखी जायो उत्ते नू जा रहे है दो square एधर नू एक दो square ति एहे ए वाला थले नू एक दो एथे आगए एपिचे नू जारे 1 square एवी एक square पिचे नू जारे है आपस एविचे दोनू मिल रहे ने एहे थले आरे है दो square इन्ना बन गया ति मैं उमीद कार दी आंके वाला अभी तुसी एद्दा ही बना लोगे, किन्ने स्क्वेर ने, उन्ने डॉट्स जुड़ने ने, एद्दर नूँ, एक स्क्वेर, दो, तिन, चार जुड़े ने, फिर ए पिछे नूँ जानदा है, ए भी एक स्क्वेर पिछे नूँ, ए आपस भी जुड़ रहे ने, ए थले आंदा है, दो स्क्वेर, एठ्षे, ए भी दो स्क्वेर थले आ रहे हैं, आपस जुड़ रहे हैं, एद्दर नूँ बहार कड़िया हुए, ए नूँ भी बहार कड़ Sith, ए ए द्दा, एथे जुड़ गया, पिछे नूँ एक स्क्वेर, ति ए ये एद्दा, बनाना सौख है देखके तुसी कॉपी करके बना सकते हो उभी मैं उमीद कर सकती है ना शीट से तुसी थर्ड ते फोर्थ पार्ट बना सकते हो जे बना लिया ते कॉमेंट करके मैं तुसी जरूर दसे हो भी थोड़े तो बन गया second question दे विच केहा गया, अथे oblique sketch बनाना है, पहले पाड़ता, cube है, जिदी edge है गये 4 cm, एक 4 cm दा square, यानि 4 boxes दा एक square बना लो, एथे भी, एथे भी, विच कार तो भी 4 box दा square बना लो एदा, एना नू जोड़ दो sides नू, एस जेड़ी हरे एक side है, ये 4 cm है गये, ये बन गया सड़ा, oblique sketch ये था, जिक है, सारी sides से लिखना ये भी 4 है गये, ये भी 4 है गये थे ये भी 4 cm ज़रू लिखते है, उन्होंना ने के है, isometric sketch बनाना है, cuboid दा, चलो sheet ते बनाना दे है, cuboid दी dimensions दे विच length दिती है, 6 cm, 1, 2, 3, 4, 5, 6, breadth दिती हुई है, 4 cm, ते height दिती है, 3, 3 cm height है, उत्ते कर दो 3, 1, 2, 3, एद्रों में, एना नों जोड़ दो, ते एदी breadth दिती हुए, पिच्छे नों extend करना है, 4, 1, 2, 3, 4, एद्र, 1, 2, 3, 4, एद्र, 1, 2, 3, 4, ए बन गया, जी थोड़ा, cuboid, जी दी length है गी है, ते लिखोंगे 6 cm, breadth है गी है, 3 cm, ए लिखना जुरूरी है, ते height, sorry, breadth 4 cm, ते height है गी है 3 cm, अग्गे चाल देया, अग्गे है 2 cubes each with edge of 3 cm, एदना करके 2 cubes बनाए गए इने, नाल दी नाल कथे किते गए ने, तांकि क्यूबोइड बांजे ते उना दी जड़ी edge है गी है 3 cm, यानि क्यूबोइड दी जड़ी length है गी हो 6 हो जेगी, क्यूंकि देखो ना 2 cube एदना कट्थे किते गए ने, हार side thin है गी है, ए टोटल होगी 6, यानि length होगी 6, breadth पिछे नूँ भी thin होगी, breadth होगी thin, height ता पहले ही thin होगी thin, एदना करके एनू आपना बनाना एक isometric sketch ते एदा बनाना है गया, एक oblique sketch, बना सकते हैं, चलो सबतों पहला oblique sketch तो शुरू कर देया, मैं एदे उत्तरी बना आज़त नहीं है, 6 cm, यानि साथे को 6 डबे, 1, 2, 3, 4, 5, 6 डबे, 3 cm height, 1, 2, 3, 3, 1 cube, thin दा इक क्यूब है, तिन दा इदुज्जा क्यूब है, इतना करके बनाया गया है, उस तो बाद, उन्हाने के है, एदे जडी, breadth है, है गिए, क्यूब है, दी नहीं है गिए, एन्हों आपपा बना आलन नहीं है, पीछे नों 3, 1, 2, 3, डबे यानू, ए एदा, 1, 2, 3, डबे यानू, तिन डबे थले, तिन डबे यान, एदा करके थोड़े कोले, क्यूब हैँ बाद जेगा, चिक है, ए साधे कोल, cuboid बन गया, हुड़ा आप आपना आने दा isometric sketch चलो try कार देगा तिन दब्बे दा एक क्यूब, तिन दब्बे दा एक, तिन दी height, तिन दी ही, breath, एद्दम, एद्द ICE कुछ बनाओंगे, एब 2 cubes जड़े हुए नियाप्म, एब 30 cm, एब stay 50 cm, पिछो जोरना चाहूँ, ता एननु, जोर सकते हुए, एक लाइन बनाके, यह तादा कुछ, ठीक है जी यह बन गया साधे कुल, दो क्यूब्स नो जोड के, एक क्यूबोईट, अग्य के है, ड्रॉएन आइसोमेट्रिक स्केच ओफ ट्राइंगुलर पिरामिट जी दा बेस है गया, बेस ऑफ एक्विलेटरल ट्राइंगल उफ 6 cm, एक हाइट है गये 4, इस क्वेश्चन दे विच, सान्नु जेडा बेस है गया, ओदित्ता गया है गया, बेस 6 cm, ते हाइट दित्ती गई है सान्नु, 4 cm, चलो हुन एननों बनाके देखने हैं वी एदा कितना दी एक फिगर बनेगी, देखो एक्जाक्ट नहीं बन सकती, इननों फिर भी अपा देखने हैं की बनाके कित्थे तुसी की लिखना है गया, सब तो पहला आपा एक ट्र एदा करके, ठीक है, बराबर जास ट्राइंगल बना लो पहला तुसी, उस्तो बाद ए वाली साइड नू खिचके अथे ले जाओ, ते फिर एना दोना नू जोइन कार दो, उवे ही एत्रों अंदर नू ले जो एक साइड नू ते उत्तो थल्ले नू ले आओ, ते एनू एदिनाल जोड तो, एद्दा करके, चीके, एहे जिया कुछ फिगर बांजेगा, जीदी जड़ी एवाली साइड है, ये ए तुसी लिखोंगे, बेस सिक सेंटीमीटर है, ते ये जड़ी हाइथ है पिछे जड़ी तुसी देख रहे है, दोना नू जोड के जड़ी बन रही है, वो है गिया जी, फोर सेंटीमीटर, पंजवां क्वेस्चन भी हो ही है, ड्रॉ एन आइसोमेट्रिक स्केच ऑफ स्क्वेर पेरामेड, एनू सॉल्फ कर ले ली ना, पहला एद्दा करके तुसी ट्राइंगल दा अद्दा पार्ट बना लो, ठीक है, एनू विच नू एक्स्टेंड कर दो, एद्दा करके एक स्क्वेर बनेगा, एथे, एथे, एधे, एधे पैरलल दे, एधे, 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 एधे जोड़ दो फिर एधे ना, 4 by 4 cm दा, तुसी लिख सकते हो, ए बन गया जी, साड़ा, एक स्क्वेर पिरामिट, पंच बाइ पंच भी लाए सकते हो, स्क्वेर पिरामिट, अग्गे चल देया, एना नू देखके अथे, कहा गया, एक स्क्वेर बनाना, यानि बॉक्स, स्क्वेर वाले बॉक्स दे बनान जी में एहे, दो डॉट्स यानि की एक स्क्वेर बन जानदा है, एदा भी तुसी बना लोके, सेवन्थ क्वेस्चन दे बिच केहा गया है, भी आइसोमेट्रिक डॉट पेपर दे उत्ते, ए जड़ा नेट बनाया गया है, एदी, शेप बनाके दसो की बनेगा, एनू अपन अपने बनाके दास्तन देए, भी एदा की बनेगा, सारे तिन सेंटीमीटर दे है गेने, ठीके, ते एथे में थोनू बनाके दास्तन देए, आदेखो एथे, एक, दो, तिन, उत्ते नू भी तिन लेलो, एद्द नू भी तिन, ठीके, उवे ही विचका आर्तों, एद्दा दा, शेप आजेगा, क्यूब दा, एवी 3 सेंटीमीटर, आवी 3 सेंटीमीटर हाइट, ते प्रेट, एवाला वी 3 सेंटीमीटर, हो गया दिये थोड़ा सॉल, सॉक्का है की नहीं, आग ये चाल देएं, 8th question, an oblique sheet is made up of, oblique sheet दे विच की हुंदे ने, square, an isometric sheet is made up of dots forming, dots की बना रहे हुंदे ने आपस दे विच, ओ बना रहे हुंदे ने, इक्विलेटरल ट्राइंगल, उजे तुसी बना आके देखोगे बान जूगा, an oblique sketch has, oblique sketch दे विच की हुंदे, non-proportional length, proportional नी हुंदी, length दे विच, मताब बराबर नी हुंदी, an isometric sketch has proportional, दे विच बराबर दी हुंदी, ये lens, isometric sketches show objects of three-dimensional, 3D दे विच बनाना हुई, ता isometric sketch दे यूज किता जानदा है, तो ये सी की अज़ती क्लास में उमीद कारनी है, तो अनू isometric ते oblique sketch बनाने आगे होने, जे वीडियो बदिया लगी ता like, share, comment ज़रूर करे हो, मैंनू जुरूर दसे हो भी थोड़े, तो isometric ते oblique sketch बनाने जेडे question दसे सी, till then take care, bye bye.